स्टेट न्यूज़ 71 में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज एक बार फिर हमसे रूबरू होने के लिए आ चुके हमारे सामने आज़ाद प्रत्याशी, आम लोगों के प्रत्याशी जो स्वयं को कहते हैं, मैडम निशा अग्रवाल जी और अंकित अग्रवाल जी। अंकित अग्रवाल जी, एक बार फिर आपका हमारे चैनल पर स्वागत है, अभिनंदन है। तो आज हम जानना चाहेंगे, चुनाव प्रचार चरम सीमा पर है, पीक पर है, लगातार अनेकों अनेक योद्धा दूसरे राजनीतिक दलों के यहाँ पर आ रहे हैं, चुनाव प्रचार कर रहे हैं। तो आप इस मौजूदा हालात में स्वयं को कहाँ पर नजर आ रहे हैं, इस बारे में अपने विचार दीजिए। जी।
सबसे पहले तो मैं स्टेट न्यूज़ 71 का हार्दिक स्वागत करता हूं और धन्यवाद करता हूं जो कि इतनी इस पे अपना चुनावी दौर में जो है जनता से रूबरू हो रहे हैं।
जी। जी। जी जी जी।
मैं तो ये कहना चाहूँगा कि चुनाव मैं पहली बार लड़ रहा हूँ और मैं कोई राजनीतिक दल से तो कोई प्रत्याशी नहीं हूँ, मैं तो एक जनता का प्रत्याशी हूँ।
जी। ठीक है
हम तो बड़े चुनाव लड़ने में बहुत आनंद आ रहा है, जितना हमने सोचा भी नहीं था ना, हमें उतना समर्थन मिल रहा है कि कहीं भी जाते हैं गली में, मोहल्ले में या अपने वार्ड में, हमें हमारी सोच से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मतलब जो है समर्थन हमें मिल रहा है।
जी। हम्म, मिल रहा है, ठीक है।
और सुबह शाम हम प्रचार करते हैं, दिन में हम विचार करते हैं बैठ के कि जो जनता हमें इतना भरपूर वो समर्थन दे रही है कि हम उसके कार्यकारिणी जो बना रहे हैं भी वो कैस किस हिसाब से पूरी करनी है।
हम्म, जी। हम्म,
और हम जनता को विश्वास दिलाते हैं कि जो भी हमने घोषणा पत्र जारी करेंगे उसको छः महीने में पूरा करने का प्रयास करेंगे।
जी जी जी। तो कांग्रेस पार्टी से जुड़े हैं तो आप भी बाहर से बुला सकते हैं नेताओं को?
हमें बाहर से बुलाने की ज़रूरत ही नहीं है किसी नेता को।
अच्छा जी।
जनता मेरा अब सुबह जो है हमारी अलग अलग से जो है टोलियां निकलती हैं प्रचार के लिए।
जी।
शाम को पता लगता है मुझे कि हम भी प्रचार करने गए थे वहाँ पे, हम भी करने गए थे।
जी जी जी।
तो जनता अब बाहर के मान लो मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, जैसे अमेरिका का राष्ट्रपति है, वो आपको कहे आके कि इस प्रत्याशी को वोट देनी है, तो क्या वो उस प्रत्याशी के बारे में जानता है?
हम्म, हम्म, नहीं जानता नहीं।
जानता जानती तो जनता है ना जी, जो सढौरा की जनता है वही जानती है।
जी जी जी।
तो जनता ने चुनना है जिसको भी चुनना है।
हम्म,
अब बाहर से बंदे बुला करके हम प्रचार करें या मतलब कुछ भी लीडर को बुलाएं, लीडर के पास तो वोट नहीं है ना, वोट तो जनता ने देनी है वोट।
जी। जी। ठीक है बात।
और मुझे तो इतना आनंद आ रहा है कि, और मुझे इतनी उम्मीद भी नहीं थी कि मुझे इतना समर्थन मिलेगा।
जी।
हर गली में, हर मोहल्ले में लोग, जब मैं जाता हूँ तो लोगों के फेस पे एक अलग ही स्माइल होती है।
जी जी।
पूरा समर्थन मिल रहा है और बहुत ही अच्छे मार्जिन से हम सीट निकालेंगे।
यानी बाहर से किसी को बुलाने की जरूरत नहीं आपके प्रचार में।
नहीं नहीं नहीं, किसी को भी नहीं। हम किसी मंत्री को, किसी मिनिस्टर को या किसी भी राजनीतिक आदमी को हम नहीं बुलाएंगे यहाँ पे।
जी।
मेरे अपना, हमारा एक परिवार है यहाँ पे, बहुत बड़ा परिवार है।
जी।
हम सढौरा के रहने वाले हैं। बीच में मैं एक बात और बताता हूँ आपको, जैसे मेरे पास कुछ बात आई है।
हाँ हाँ ठीक। हाँ, मेरा भी ये प्रश्न था कि आई है बात कि बाहरी होने का कुछ कह देते हैं।
हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जैसे कि मान लो कुछ विपक्ष के लोग हैं जो, वो मुद्दा उठा रहे हैं कि ये बंदे बाहर के हैं रहने वाले, ये बाहर चले जाएंगे।
जी। हम्म। हम्म,
हम स्थायी रूप से यहीं के रहने वाले हैं। मेरे जो परदादा जी थे साधु राम जी, बाबा जी मेरे मुनीलाल जी, तो हम सब यहीं के रहने वाले हैं शुरू से।
हम्म, जी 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 जी।
मेरा जन्म यहीं हुआ है और मेरी कर्म भूमि भी यही है।
और मेरे जो पूर्वज हैं उनकी जन्मभूमि भी यही है। हम बहुत पुराना पारिवारिक हम पारिवारिक आदमी हैं, सामाजिक आदमी हैं।
जी जी।
तो लोगों के कहने से कुछ नहीं होता, वो झूठी अफवाहें फैलाना उनका काम है। तो मैं तो जनता से यही कहूँगा कि मुझे जो है भरपूर समर्थन दें और मैं जो है उनके अपने वादे पे मैं पूरा उतरूँगा, उनके जो भी कोई कार्य होगा मैं पूरा करूँगा, जनता से रूबरू होते रहेंगे। अब मेरी वाइफ जैसे जो निशा के अग्रवाल है, वो एक हाउस वाइफ है, वो 24 घंटे यहीं पे रहती हैं सढौरा में।
जी।
तो मैं तो किसी काम से कभी बाहर चला भी गया, यमुनानगर चला गया, जीरकपुर चला गया, कहीं भी चला गया, लेकिन वो हमेशा यहीं रहती है।
हम्म,
और भगवान ने मौका दिया, जनता ने मौका दिया, तो वो हर टाइम ऑफिस में उपलब्ध रहेंगी, लोगों की समस्याएं सुनेंगी, हफ्ते में एक दिन जनता दरबार लगाएंगी।
जी।
और ये नहीं है कि लोगों को ऑफिस आना पड़ेगा, हम मार्केट में जाके लोगों से रूबरू होएंगे।
हम्म,
जिन्होंने हमें समर्थन दिया, हम उनसे पूछेंगे क्या समस्या है बताओ हमें, हम उसको पूर्ण रूप से पूरा कर, करेंगे।
हम्म, हम्म।
लोगों को तंग होने की बिल्कुल मतलब तंग नहीं होने देंगे लोगों को एक परसेंट भी।
नहीं मतलब इस बात को आप गलत ठहराते हैं कि मतलब आ, कोई काम कराने के लिए लोगों को बाहर नहीं जाना पड़ेगा, लोकल आप यहीं पर उपलब्ध होंगे चौबीस घंटे।
हम 24 घंटे यहीं पे उपलब्ध रहेंगे जी, लोगों को बिल्कुल भी तंग नहीं करेंगे।
जी।
लोग लोग अपने आप कहेंगे कि हमने जो प्रत्याशी चुना था, हमने जो चेयरमैन बनाया है, तो वाकई ही वो हमने ठीक चुना है। और हम वादा करते हैं जनता से, हमें एक बार मौका दें, अगली बार पाँच साल बाद लोग अपने आप कहेंगे कि तुम चलो और हम तुम्हारे साथ हैं।
वाह जी वाह।
तो हमें तो बहुत आनंद आ रहा है, हमें तो बिल्कुल भी कोई
यानी चुनाव गर्मी के इस मौसम में भी ठंडक का एहसास है आपको।
बहुत ठंडक, हम बड़े कूल माइंडेड हैं, हम ना किसी से लड़ते हैं, ना हमारा कोई झगड़ा है किसी से।
हम्म,
और सभी प्रत्याशी जो हैं वो बहुत अच्छे हैं, जितने भी चुनावी मैदान में हैं सब के साथ मेरा बहुत अच्छा लिंक है, सब मुझे अच्छे से जानते हैं, मैं उनको जानता हूँ।
हम्म,
पर मुझे एक बात का खेद लगा है, जिन्होंने कहा है कि ये बाहर के रहने वाले हैं, मतलब उनके मुंह से ये बातें शोभा नहीं देती।
हम्म, हम्म,
पर चलो वो मेरे भाई हैं, कह दिया कोई बात नहीं।
अंकित जी, अभी आपके एक प्रबल समर्थक ने ये भी कहा कि अंकित अग्रवाल की टीम तो बहुत नंबर वन पे है, निशा अग्रवाल जी मतलब जीतने की पोजीशन पे है और मुकाबला अब किसी से नहीं है, भाजपा तो तीसरे चौथे नंबर पर। आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं ये नंबरिंग वाली लड़ाई नहीं लड़ रहा, मैं तो एक जनता के समर्थन की बात कर रहा हूँ।
जी जी जी। जी।
जनता ने समर्थन और आशीर्वाद सभी को देना है, किसी को कम देना है, किसी को ज़्यादा देना है।
जी जी जी।
जो ज़्यादा, जिसको ज़्यादा मिलेगा वो कुर्सी पर बैठ जाएगा।
हम्म,
और जो कि बीजेपी की बात कर रहे हैं वो भी मेरे भाई है, जो शालिनी शर्मा है वो मेरी बहन है। मैं किसी के बारे में ऐसी गलत वर्ड नहीं यूज़ करूँगा कि कोई चौथे नंबर पे है, कोई तीसरे पे, हम पहले पे हैं।
हम्म,
वो भगवान ने, वो भगवान ने चुनना है और जनता ने चुनना है।
ठीक है
जो भी आएगा, जो भी कुर्सी पे बैठेगा, अभी तो चुनाव में जो है एक हफ्ते का समय है, जिसकी किस्मत में होगा, जिसको जनता चुनेगी, जो जनता को ठीक लगता है, जो सामाजिक है, पारिवारिक है, व्यवहारिक है, जनता उसको चुनेगी।
बहुत बढ़िया।
और मैं जनता से अपील भी यही करता हूँ कि जनता से जनता जो है ऐसे इंसान को चुने जो सामाजिक है, व्यवहारिक है और पारिवारिक है। देखो चुनाव के टाइम में ये दो दो महीने या एक महीना ऐसा होता है कि जो कभी किसी की तरफ नहीं देखता वो भी राम राम करने लग जाता है।
जी जी। जी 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 सही बात।
पर मैं जनता को एक बात बोलता हूँ, जनता उसकी बैकग्राउंड देखे, उसके परिवार को देखे, उस कैंडिडेट को देखे कि इसने कभी हमें नमस्ते की है, बोला है, या आज ही हमसे रूबरू हो रहा है ये।
ठीक है।
तो सारी बातें जनता देखे, जिस जो जनता चुनेगी वो हमें स्वीकार है।
अंकित जी, अभी हाल ही में मैंने एक प्रत्याशी से बातचीत का, चेयरपर्सन के प्रत्याशी है, उन्होंने खुद कहा कि भी मेरे मुद्दे जो मैंने अक्सर जिन पर काम कर लिया है या मैं काम कर रहा हूँ, वही मुद्दे सभी प्रत्याशियों द्वारा उठाए जा रहे हैं। इस बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, जो ये बात कह रहे हैं कि मेरे मुद्दों पर अपना मेरे मुद्दे ही उठा रहे हैं, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि ये जो शहर है ये बड़ा छोटा सा शहर है, मुद्दे सबके कॉमन होंगे।
जी। जी जी जी।
तो अच्छी बात है, हमारे किसी भाई ने अगर किसी उन मुद्दों पर कार्य किया है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। पर हम जो है हम उन मुद्दों को आगे लेके जाएंगे, उनको पूर्ण करेंगे और भी नए नए जो है विकास कार्य यहाँ पे उनमें ऐड ऐड ऑन करेंगे।
जी।
हमें जनता मौका देती है तो हम ऐसा नहीं है कि मतलब अपने हिसाब से चलेंगे। हम जो जितने भी प्रत्याशी खड़े हैं और जो हारे हार के आएंगे, जो देखो लोकल बॉडी बनेगी उनसे तो डिस्कस करेंगे, जो चुनाव हार के घर जाएंगे हम उनको भी बुलाएंगे, उनकी भी राय लेंगे।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
और और जो जैसे कि यहाँ पे नगर सुधार समिति है, त्रिवेणी खेड़ा नगर समिति है, शिव गणपति सेवा मंडल है और अपना श्री कृष्ण कृपा समिति है, हम इनके जो गणमान्य मोअज़्ज़िज़ लोग हैं हम इनको भी बिठा बिठाएंगे,
यानी सामाजिक धार्मिक संस्थाएं जो भी हैं यहाँ पे।
सबको बुला करके हर हफ्ते में एक बार मीटिंग लेंगे और इनसे अपने बड़े बुजुर्गों से जो भी इन संस्थाओं के मोअज़्ज़िज़ लोग हैं इनको हम बिठा करके फिर उनके साथ चल कर के कार्य करेंगे। जैसे कि मान लो अब आप हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप तो चुनाव नहीं लड़ रहे ना, हम तो चलो चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन आप तो एक रड़े हुए इंसान हो, ठीक है ना, आपको तो सारी नॉलेज है, तो आपसे आपको भी हम पूछेंगे कि जनता की क्या समस्याएं हैं, आपसे भी विचार विमर्श करेंगे।
जी जी। जी जी जी। हम्म। जी। जी।
अब नरेश बख्शी जी हैं और जैसे कि दिलावर हुसैन जी हैं, लाला श्याम लाल जी हैं, आशीष अग्रवाल है जैसे, और जैसे कि मान लो काफ़ी सारे लोग हैं मौजूद व्यक्ति जो कि पूर्व सरपंच रहे श्री राजकुमार जी और श्री मंगतराम सैनी जी, पूर्व सरपंच हमारे सरदार जसवंत सिंह जी, चमन लाल सैनी जी, और भी गणमान्य व्यक्ति हैं शहर के, वीरेंद्र गर्ग जी हैं, मुकेश गर्ग जी हैं, तो जो भी मौजूद व्यक्ति हैं, नरेश नरेश अंकल हैं, नरेश अग्रवाल जी, तो हम इन सबसे विचार विमर्श करके फिर कार्य करेंगे।
जी। हाँ जी। जी। हम्म। जी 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 जी।
हम अकेले कार्य नहीं करेंगे। जो भी सलाह लेंगे सबकी, शहरवासियों की सलाह लेंगे, बड़े बुजुर्गों की, जो समस्याएं होंगी हम उनके ऊपर पूर्ण रूप से कार्य करेंगे और दिल जान से लगा के काम करा, करा के दिखाएंगे लोग।
तो निशा अग्रवाल जी, बहुत सी बातें, बहुत से वायदे, आश्वासन अंकित अग्रवाल जी दे रहे हैं, बहुत अच्छी अच्छी बातें उन्होंने अभी कही, तो उस बारे में आप क्या कहेंगे? जी।
जैसे इन्होंने बहुत से मुद्दे उठाए हैं, बहुत सी बातों पर आगे चर्चा की है, तो इन्होंने बहुत अच्छी बातें की हैं और हम हम दोनों इस बात पे डिस्कस भी करते हैं बैठ के घर पे।
जी। हम्म, जी।
जैसे दो से तीन सभी पर कुछ प्रत्याशी प्रचार करने निकले होते हैं, हम या कुछ सोए होते हैं, पर हम सोते नहीं, हम हम दोनों बैठ के इस पे विचार विमर्श करते हैं।
हम्म। यानी दो से तीन का टाइम जो है मास्टर प्लान का टाइम है आपका, ये कहेंगे सीधे सीधे।
हाँ जी, बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी।
जी जी जी। तो इस पर क्या विचार करते हैं?
हम इस पर ये विचार करते हैं कि इसको आगे कैसे काम में लाना है और कैसे हमें जनता का जनता को साथ लेके इस काम को पूरा करना है और जन कैसे हम किस पे कैसे खर्च करना है और जनता के सामने जन जो मैंने बताया पहले भी कि हमारे और जनता के बीच में एक पारदर्शिता रहेगी।
जी। जी जी। जी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
हाँ जी, तो हम उस उसके ऊपर चर्चा करते हैं।
हम्म, यानी जितनी बातें जैसे आश्वासन जो भी अंकित जी ने दिए, पहले आपसे बातचीत हो ली, क्योंकि मैडम जी करना तो आपने ही है, करना तो आपने ही है ना, और चौबीस घंटे आपने उपलब्ध रहना है, तो यानी सारी बातें आपकी नज़रों में हैं ये, और इनमें से अधिकांश बातें आपने ही इनको कही होंगी, ऐसा भी है।
हाँ हाँ जी, बिल्कुल। हाँ जी, बिल्कुल। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल। हम हाँ जी, बिल्कुल। हम हाँ जी, हम दोनों विचार विमर्श करके ही बात करते हैं।
चलिए।
हाँ जी।
जी, बहुत बढ़िया। तो कितना क्या, और अंत में पूछूंगा कैसा रिस्पॉन्स आ रहा है, कैसा लग रहा है?
हमें रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिल रहा है, जितना उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा रिस्पॉन्स मिल रहा है।
हम्म।
हम जाते हैं, लोगों की आंख लोगों की आंखों में एक विश्वास, अपने लिए एक विश्वास देखने को मिलता है।
हम्म। हम्म।
लोग बहुत सम्मान करते हैं। कुछ कुछ लोग तो ऐसे हैं जो फूल मालाएं भी डालते हैं, तो एक एक बहुत प्यार आशीर्वाद हमें उनसे मिल रहा है।
हम्म हम्म। जी जी। लोगों के चेहरे पर आप विश्वास पढ़ रहे हैं और मैं भी आपके चेहरे पर विश्वास पढ़ रहा हूँ।
हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल।
तीसरा इंटरव्यू आपका है तो आपके चेहरे पर विश्वास बढ़ता जा रहा है, यकीनन ठीक रहेगा।
हाँ जी, हाँ जी।
चलिए, तो ये थे अंकित अग्रवाल जी और निशा अग्रवाल जी, जिन्होंने बेबाक अपनी बातचीत रखी। तो एक बार फिर से सभी से निवेदन रहेगा, 19 तारीख का दिन सभी कामकाज ठप और मतदान करने के लिए आपने निकलना है। मतदान करना है अच्छे व्यक्ति के लिए, सढौरे के विकास के लिए, अपने भावी पीढ़ी के विकास के लिए आपने मतदान करना है। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का। स्टेट न्यूज़ 71 की ये थी प्रस्तुति। जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने कमेंट्स जरूर कीजिए। अपने सुझाव आप अवश्य दें, आपके सुझावों का मुझे इंतजार रहेगा। धन्यवाद।